Hello hello viewers, welcome to my channel. देखिए, आज मैं बोलूँगी mpokket referral code के बारे में, ठीक है? ये referralcode क्या होता है? ये एक referralcode होता है जिस टाइम आप mpokket ऐप को इंस्टॉल करते हो उसके बाद Loan के लिए अप्लाई करते हो। फर्स्ट में मोबाइल, मोबाइल नंबर, उसके बाद OTP, Aadhaar card, PAN card, selfie, video KYC या वीडियो, वीडियो में कुछ बोलना पड़ेगा और इमरजेंसी कांटेक्ट ऐसे देना पड़ेगा। उसके बाद आपका एक Loan लिमिट शो होता है, ठीक है। उस टाइम जब आप मोबाइल से लॉगिन करते हो उस टाइम आपको फर्स्ट में शो करेगा referralcode. उस टाइम आप फील करते हो referralcode को तो आपका चांसेस ज़्यादा रहता है, आपका लिमिट इंक्रीज़ होने का चांसेस भी रहता है और Loan अप्रूवल होने का चांसेस ज़्यादा रहता है। बट आप यहाँ पर देख पा रहे हो, यहाँ पर मेरा referralcode है, ठीक है। आप इस कोड का स्क्रीनशॉट ले सकते हो क्योंकि इस कोड को जब आप फिल करोगे वहाँ पर कोड नंबर देना पड़ेगा। तो आप जब एक कोड नंबर दोगे तो उसके बाद आपका लिमिट इंक्रीज़ होने का चांसेस ज़्यादा रहता है, ठीक है। और जिसने सोचा आपके पास ऑलरेडी mpokket ऐप है और लिमिट भी आपको मिला है, तो आप क्या कर सकते हो, इसको शेयर कर सकते हो व्हाट्सएप में, मैसेंजर, एसएमएस, ईमेल, आपका जो मर्ज़ी है आप यहाँ पर शेयर कर सकते हो एंड कॉपी पेस्ट भी कर सकते हो। उसके बाद जो दूसरे लोग Loan के लिए अप्लाई करेगा तो उस टाइम क्या होगा, उसका इंक्रीज़ होगा या उ-, उनको Loan अप्रूवल हो सकता है और भी आपको earn हो सकता है ट्वेंटी फाइव रुपीज़। और जब अप्रूवल हो जाता है और आपका फ्रेंड Loan के लिए अप्लाई कर देता है, उसके बाद रिपेमेंट भी कर देता है, तो उसके बाद आपको मिलेगा फिफ्टी रुपीज़ या हंड्रेड रुपीज़ भी मिल सकता है। तो यहाँ पर जो मेरा referralcode है इससे आप अप्लाई कर सकते हो, बट मेरे referralcode से आपका लिमिट इंक्रीज़ होने का चांसेस बहुत ही ज़्यादा रहता है, ठीक है। तो आप इस referralcode का स्क्रीनशॉट ले सकते हो, उसके बाद Loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में mpokket का लिंक है और referralcode नंबर है, उसको, उसको फिल कीजिए, वहाँ पर कोड नंबर लिखिए, उसके बाद Loan अप्लाई कीजिए एंड लिमिट इंक्रीज़ कीजिए। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।